हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने YouTube channel Gurukul24 में। मैं अरुण आपको पढ़ाने जा रहा हूँ मैथमेटिक्स, जिसमें आज का टॉपिक है हमारा percentage. पिछली क्लास में हमने देखा था इसके कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को देखा था। आज हम पढ़ेंगे इसके कुछ नए टाइप्स को जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, चावल के भाव में 10% की वृद्धि हो जाती है, बचत में कितने प्रतिशत की कमी करेंगे, खर्च में कोई परिवर्तन ना हो। तो इसमें सबसे पहले फर्स्ट टाइप में मैं आपको बता देता हूं कि खर्च में कोई परिवर्तन ना हो। तो इसमें सबसे पहले आपको ये याद रखना है, जब किसी खर्च में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो इसका एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, R into Q बराबर E। जब भी ये खर्च में कोई परिवर्तन ना हो तो इस Q और R का क्या हो जाता है, इनवर्स हो जाता है। मतलब Q इधर आ जाएगा और R इधर आ जाएगा और आपका E expenditure same ही रहेगा। तो चलिए इसके हम क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रैक्शन आपको दिया है 1/10, 10% मतलब क्या होता है, 1/10 होता है, ठीक है। तो इधर पे हमने लिखा R, इधर लिखा हमने Q, इधर लिखा हमने E। तो चलिए इधर पे आएगा आपका ओरिजिनल वैल्यू, इधर आएगी आपकी न्यू वैल्यू। तो ओरिजिनल वैल्यू अभी कितनी है, 10 है। वृद्धि होने के बाद कितनी हो जाएगी, एक की वृद्धि हो रही, 10 में एक की वृद्धि मतलब कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा इधर, ठीक है। अब खर्च में समान है, खर्च समान है, इसलिए क्या हो जाएगा, इसका इन्वर्स हो जाएगा, इधर पे 11 आ जाएगा, इधर 10 हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसका डिफरेंस कितना आ जाएगा बताइए। ओरिजिनल कितना था, 11 था, अब नया कितना हो गया, 10 हो गया। दोनों का परिवर्तन कितना हुआ, एक का परिवर्तन हुआ, मतलब एक का डिफरेंस आया 1 बटे आपकी ओरिजिनल वैल्यू कितनी है, 11, इसकी बेस वैल्यू होगी इंटू 100 हो जाएगा, डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 9 सही 1/11% आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसका हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चीनी के भाव में 10% की कमी आ जाती है, बचत में हम कितने प्रतिशत की वृद्धि करेंगे, खर्च में कोई परिवर्तन ना हो। बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन करना है जैसे हमने पिछले क्वेश्चन किया अभी। फॉर्मूला आपका वही रहेगा, R into Q equal to E। तो फिर से लिख लेते हैं इसको, R into Q equal to क्या लिखेंगे, E। तो R आपका ओरिजिनल, अभी इधर पे लिखेंगे ओरिजिनल वैल्यू, इधर लिखेंगे हम न्यू वैल्यू। इसमें हो रहा है 10% की कमी हो रही है, मतलब पहले कितना था, 10 था, एक की कमी हो रही है मतलब कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। जब खर्च समान है तो इसकी इन्वर्स हो जाएंगी वैल्यूज, इधर पे 9 आ जाएगा, इधर कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस कितना है, 1 का डिफरेंस है, तो 1 बटे बेस वैल्यू आपकी कितनी है, 9, तो 9 इंटू कितना हो जाएगा, 100। इनको डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 11 1/9%। तो हमने देखा अभी फर्स्ट टाइप में जिसमें खर्च कैसे होते हैं, समान होते हैं, खर्च में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, जब भी खर्च में कोई परिवर्तन ना हो तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि इसकी वैल्यू को हम इन्वर्स करेंगे, ठीक है। चलिए कुछ क्वेश्चन हम आपको होमवर्क के रूप में दे देते हैं, जिसके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे।
ये तीन क्वेश्चन आपको शो हो रहे होंगे, ये तीन क्वेश्चन के आपको आंसर बताने हैं। बिल्कुल आपको कॉन्सेप्ट बस याद रखना है, बाकी बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए अगले टाइप को देखते हैं। टाइप सेकंड का हम फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आयत की लंबाई 62.5% बढ़ा दी जाए तथा चौड़ाई 7 सही 9/13% घटा दी जाए तो क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा, ये आपको बताना है। सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें देखना है कि लंबाई गुणित चौड़ाई बराबर क्या होता है, एरिया होता है, आयत का क्षेत्रफल होता है। हमें सबसे पहले इसकी लंबाई बढ़ा रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा, इधर पे प्लस का साइन आएगा और इधर पे कितना आ जाएगा, 62.5% आ जाएगा। ठीक है, अब ब्रेथ इसमें क्या कर रहे हैं, इसकी चौड़ाई क्या कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं, 7 सही 9/13 इसकी घटाएंगे। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसको फ्रैक्शन के रूप में लिखना है, मतलब 62.5 को हम क्या बोलते हैं, 5/8 बोलते हैं। ठीक है, और 7 सही 9/13 को हम क्या बोलते हैं, 1/13 बोलते हैं। ठीक है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है। अब हमें इसकी ओरिजिनल वैल्यू इधर पे लिखना है, ओरिजिनल वैल्यू, और इधर पे हम न्यू वैल्यू को लिखेंगे। ठीक है, अब इधर पे आपको पूरा फॉर्मूला ओपन कर लेना है। L into B equal to क्या होता है, एरिया होता है। L मतलब आपका पहले इसमें जो फ्रैक्शन वैल्यू आई है उससे आपको काम करना है। ठीक है, पहले कितना था, 8 था। ठीक है, 5 की वृद्धि हो गई तो कितना हो गया, पहले 8 था, 5 की वृद्धि हुई कितना हो गया, 13 हो गया। ठीक है, इसी टाइप से लेंथ जो है, सॉरी चौड़ाई जो है आपकी कितनी है, 13 है। अभी कितनी है, 13 है, 13 में 1 की कमी हो जाएगी तो कितना हो जाएगा, पहले 13 थी, अब 1 की कमी हो गई तो कितना हो गया, 12 हो गया। ठीक है, ये दोनों इंटू में रहेंगे और ये दोनों रेशियो में रहेंगे। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं इसको। 13 से 13 कैंसिल आउट हो जाएगा, 4 दूनी 8 हो जाएगा, 4 तिया 12, मतलब आपका जो रेशियो बनेगा वो कितना बनेगा, 2:3 होगा। ठीक है, दोनों का डिफरेंस मतलब ये पहला वाला होता है ओरिजिनल वैल्यू, क्योंकि हमने इधर पे ओरिजिनल वैल्यू लिखी है, तो ये ओरिजिनल वैल्यू और ये है न्यू वैल्यू, दोनों का डिफरेंस कितना हो रहा है, 1 का। तो जब 1 का डिफरेंस आता है और आपकी बेस वैल्यू क्या है इसमें 2 है, तो इंटू क्या कर देंगे, 100 कर देंगे, इसको डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 50%। तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। तो आपने देखा इसमें आपको फॉर्मूले का यूज किया गया है। इसी टाइप से आपको अगला टाइप भी करना है, अगला क्वेश्चन भी करना है। एक मजदूर एक सप्ताह में 60 घंटे काम करता है तथा 2400 रुपए प्राप्त करता है। यदि उसका प्रति घंटा वेतन 57 सही 1/7% बढ़ता है तथा कार्य का समय अंतराल 12.5% घटा दिया जाए तो आय में आपको परिवर्तन ज्ञात करना है। सिंपल क्वेश्चन है। आपका जो कॉन्सेप्ट है वो इस फॉर्मूले पे चलेगा, A into B equal to C। कुल मिला के आपका पूरा percentage इस पे बेस्ड होता है, A into B equal to C पर। चलिए देखते हैं कैसे। जैसे इसमें बात करें हैं, इसमें बात करते हैं 60 घंटे काम करता है, मतलब आय प्रति घंटा, इसको हम फॉर्मूले में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। इंटू क्या होता है, समय बराबर कितना होता है, कुल आय। ठीक है, चलिए अब देखिए आय प्रति घंटे की बात कर रहे हैं तो आय प्रति घंटे में इसमें कितने प्रतिशत बढ़ा रहा है आपको, 57 सही 1/7 बढ़ा रहा है। तो इधर पे हम प्लस करके 57 सही 1/7 लिखेंगे।
और समय कितना घटा रहा है, समय में इतना घटा रहा है 12.5%, ठीक है। इसमें माइनस लगा देंगे तो बिल्कुल सिंपल है। 57 सही 1/7 का फ्रैक्शन क्या होता है, 4/7, जो कि हमने पिछली क्लास में देखा था। इसी टाइप से आपको 12.5 का फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी, 1/8, ठीक है। चलिए अब आप निकालेंगे इसकी ओरिजिनल वैल्यू और इसकी निकालेंगे न्यू वैल्यू, ठीक है। इधर पे हम लिख सकते हैं आय प्रति घंटा और इधर पे हम लिखेंगे इंटू करके समय बराबर। आपको पूरा फॉर्मूला ओपन कर लेना है, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था वैसे आपको इसमें भी करना है। तो इधर आ जाएगा कुल आय। तो चलिए आय प्रति घंटा में मतलब पहले कितना था, 7 था, अब बढ़ाकर कितना हो गया, 4 और बढ़ जाएगा इसमें। तो पहले कितना था, 7 था, अब 4 और बढ़ गया तो कितना हो गया, 11 हो गया। उसी टाइप से समय अभी कितना है, 8 है, अब बढ़ाने घटाने पर कितना, अब इसमें समय घटा रहे हैं तो 1 घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। 8 में से 1 गया 7 हो जाएगा। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। इधर पे दोनों में इंटू के साइन आएंगे, इधर पे रेशियो रहेगा, 7 से 7 कैंसिल आउट होगा, आपका रेशियो क्या बनेगा, 8:11 बनेगा, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस हम निकाल लेते हैं। डिफरेंस कितना आ रहा है, 3, तो 3 इसका निकालेंगे, परसेंट निकालेंगे तो 3/8, इसकी बेस वैल्यू क्या है, 8 है, इंटू क्या हो जाएगा, 100, दोनों को डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 4 दूनी 8, 25 बार कटेगा ये, 25 3 75 हो जाएगा, इधर 75/2 कितना आ जाएगा, 37.5%, मतलब ऑप्शन नंबर आपका थर्ड वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम इसके कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क के फॉर्म में देते हैं, जिसके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। कुछ क्वेश्चंस हैं, ये 3 क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, जिसको हम अगली क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए हम टाइप 3 के फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एक व्यक्ति के वेतन में से 10% कर चुकने के बाद अब जो बचा हुआ शेष है, शेष का 20% शिक्षा पर तथा शेष का 25% भोजन पर खर्च किया जाता है। इन सभी खर्चों के बाद उसके पास 2700 रुपए बचते हैं, तो उस व्यक्ति का आपको वेतन बताना है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। आपको इसका वेतन x मान के चलना है, मान लेते हैं x है उसका वेतन। अब अपने वेतन में से 10% वो क्या कर रहा है, कर के रूप में दे रहा है, ठीक है। तो 10% कर के रूप में, मतलब इसके वेतन में से 10% क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब जो शेष बचा है इधर पे, इसका 20% वो किसको दे रहा है, शिक्षा पर खर्च कर रहा है, ठीक है, बच्चे की शिक्षा पर खर्च कर रहा है, ठीक है। अब 25%, अब जो शेष बचा है उसका 25% वो किस पे खर्च कर रहा है, भोजन पर खर्च कर रहा है। तो इसमें अब जो क्वेश्चन, मतलब जो लास्ट अब उसके जो पैसे मनी बचती है वो कितनी है, 2700 रुपए, ठीक है। तो जो 2700 रुपये बचा हुआ है इसके बारे में आपको बताया गया है, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। इसको फाइनलाइज करने के पहले सबसे पहले हम फ्रैक्शन वैल्यू लिख लेते हैं। 10% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है, 1/10, 20% की 1/5, 25% की कितनी है, 1/4। तो इसमें से 10 में से 1 माइनस होगा, मतलब कितना हो जाएगा, 9/10 बचेगा।
फिर शेष की बात करते हैं तो 5 में से 1 कम हो जाएगा, मतलब कितना बचेगा, 4 बचेगा, तो 4/5 हो जाएगा। इसी टाइप से 4 में से 1 माइनस होगा, कितना होगा, 3, 3/4 हो जाएगा। इक्वल टू जो आपका अमाउंट बचा है वो हम इसके इक्वल में लिख लेते हैं। ठीक है, इसको हम सॉल्व करेंगे। 9 3 का कितना होता है 27, 27 कितने बार कट जाएगा, 100 बार कट जाएगा। इसको हम इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा, 5 4 जा 20, 20 का 10 में इंटू करेंगे कितना हो जाएगा 200, 200 को हम 100 से इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा 5000। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। ठीक है, इसी टाइप से आपको इसका अगला क्वेश्चन भी करना है। चलिए देखते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन को करते हैं। राम अपनी मासिक आय का 24% भोजन पर, 15% बच्चों की शिक्षा पर तथा शेष आय में से 25% मनोरंजन पर खर्च करता है और 20% इसे में यातायात पर खर्च करता है। अब उसके पास 10,736 रुपए बचे हो तो उसकी मासिक आय बताना है आपको। बिल्कुल सिंपल है, इसमें हम x को उसकी वेतन मान के चलते हैं। ठीक है, उसका मासिक वेतन कितना है, x रुपए है, तो वो 24% किस पे खर्च कर रहा है, भोजन पर खर्च कर रहा है। अब इसमें एक चीज आपको ये ध्यान देना है कि इसमें ये दोनों साथ में दिए हैं, 24% भोजन पर और 15% बच्चों की शिक्षा पर, मतलब दोनों का परसेंट प्लस करना है आपको, मतलब एक साथ ही लिखना है। तो इधर पे आ जाएगा 15%। ठीक है, अब जो शेष बचा है, शेष अमाउंट का वो 25% मनोरंजन पर खर्च करता है और उसके बाद 20% खर्च करता है किस पे, यातायात पे। तो अब जो शेष अमाउंट बचा है वो आपको गिवन है, दिया गया है 10,736 रुपए। अब इसको हम फाइनलाइज करते हैं। इसके टोटल percentage कितना हो गया 39%, इसका टोटल परसेंट कितना हो गया 45%। 39 का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होगा 39/100 और इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना होगा 9/20। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। x into, अब देखिए इतना तो ये 39% तो यूज हो गया, 100 में से 39% क्या हो गया, यूज हो गया। अब बचा कितना 61, तो 61/100 आ जाएगा। अब इसमें से देखते हैं 20 में से 9 यूज हो गया तो कितना बचा इसमें से 11 बचेगा, तो 11 बटे कितना हो जाएगा 20, बराबर टोटल कितना आ जाएगा 10,736 आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको कैंसिल आउट करते हैं। कितने बार जाएगा ये, 9 बार जाएगा, इसमें कितना 976 कटे, 11 से काटेंगे तो 976 बार कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है, तो 61 से इसको करेंगे तो 61 1 जा और ये 6 जा, मतलब 16 बार कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसको हम इंटू कर लेते हैं। 20 और 100 का इंटू करेंगे 2000, और 2000 का हम 16 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 32,000 आ जाएगा। मतलब इसकी जो मासिक आय है वो ऑप्शन नंबर आपकी डी वाला हो जाएगा 32,000। ठीक है, चलिए अब इसके हम कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क के लिए देते हैं। ये दो क्वेश्चन है जिसको आपको इसी फॉर्म में आपको सॉल्व करना है, तो इसके आंसर आप हमें कमेंट करके बताते जाएंगे। चलिए अगला टाइप देखते हैं।
एक चुनाव में 2 उम्मीदवार थे, 30% मतदाता ने मत नहीं डाले, 10% मतों को अवैध घोषित कर दिया। जीतने वाले को कुल वैध मतों का कितना मिला? 70% मिला और वह 12,600 मतों से जीत गया। चलिए देखते हैं इसको। इसमें सबसे पहले आपको देखिए दिया है कि टोटल हम मान लेते हैं कितना, 100% जो जनता है वो 100% मान लेते हैं। अब वो बोल रहा है कुल वैध मतों का कितना परसेंट, 70% जो है कुल वैध मतों का 70% जीतने वालों को मिला, ठीक है ना, ये जीतने वाले को मिला, वैध मतों की बात कर रहे हैं। और 30% किसको मिला? हारने वाले को। ये हो गया हारने वाले का, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस आपको कितना आ रहा है? 40% का डिफरेंस आ रहा है। 70 और 30 में कितना डिफरेंस आ रहा है? 40% का। मतलब जो आपको वोट दिए हैं कि वो कितने मतों से जीता, तो वो हम इधर से देख सकते हैं। तो 40% का हमें पता है फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, 2/5 होती है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं हम। तो हम मान लेते हैं x, कुल मतों की संख्या हम मान लेते हैं x मान लेते हैं, ठीक है ना। चलिए इंटू, अब देखिए इधर पे 30% मतदाताओं ने मत नहीं दिया, मतलब 30% को हम क्या बोलते हैं बताइए, 3/10 बोलते हैं। मतलब 30% मतलब 10 में से 3 लोगों ने मत नहीं दिया, मतलब कितने ने मत दिया वो लिख लेते हैं इधर, तो 7 ने मत दिया, तो 10 बटे कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। इसी टाइप से 10% मतों को अवैध घोषित कर दिया, मतलब 10% अवैध घोषित कर दिया, मतलब 10% का कितना फ्रैक्शन वैल्यू 1/10, तो 10 में से 1 जाएगा, कितना बचेगा 9, मतलब 10 में से 9 लोगों ने वोट दिया, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या है, इसका 40%, मतलब आपको ये बोल रहा है कि इसका 40% कितना, अभी हमने निकाला था, इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा था 40%, तो 40% का फ्रैक्शन कितना होता है 2/5। अब ये टोटल जो बच रहा है वो कितना, ये आपका 12,600, ठीक है। मतलब ये जो है ये कुल 40% है इसका, ठीक है। जो जितना वोट हमने दिया है मतलब, तो उसका 40% की बात कर रहा है, मतलब 12,600 इसके इक्वल में आ जाएगा। सिंपल है, इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो देखिए 7 नाम 63 होता है, 63 दूनी कितना हो गया 126, 0 0 आ जाएगा। 2 से हम इसको डिवाइड करेंगे कितने बार कटेगा, 100 बार कट जाएगा। इधर कितना आ जाएगा, इन तीनों का इंटू करेंगे 500 और इसका 100 में इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा 50,000। मतलब आपका आंसर कितना आ गया 50,000। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके हम कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन भी देख लेते हैं। इसका क्वेश्चन एक प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन है, ठीक है। इसको आपको इसी मेथड से आपको सॉल्व करना है। जो भी इसमें प्रॉब्लम होगी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, अगली क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे। चलिए इस क्लास का लास्ट टाइप हम करेंगे। एक व्यक्ति अपनी आय का 70% खर्च करता है। यदि व्यक्ति की आय 10% बढ़ती है तथा खर्च 10% बढ़ता है तो बचत में परिवर्तन बताना है। बिल्कुल सिंपल सी बात है। तो सबसे पहले हम इधर बता देते हैं आपको कि आय बराबर आय माइनस खर्च, मतलब जितनी आय है उसमें से आप यदि खर्च निकाल देते हैं, आय में से यदि हम खर्च को माइनस कर दें तो आपकी क्या बचती है, बचत बचती है। मतलब जो भी आपका अमाउंट रिमेनिंग बचता है वो आपकी बचत होगी, ठीक है। तो चलिए इसमें मान लेते हैं आय हमारी 100 है, तो 70% इसमें खर्च कर रहा है, मतलब 70% खर्च कर दिया तो बचा कितना अपना 30%, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि यदि व्यक्ति की आय कितनी हो जाए, 10% बढ़ जाए, मतलब पहले कितना माना था हमने, 100 माना था, 10% बढ़ा के करेंगे तो कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके खर्च में 10% बढ़ जाता है, जब इसकी आय बढ़ेगी तो इसका खर्च भी कितना बढ़ जाएगा, 10% बढ़ जाता है। तो इसका 10%, 70 का 10% बढ़ाएंगे तो 70 का 10% कितना होता है, 7 होता है, तो कितना हो जाएगा, 77 हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों को हम माइनस करेंगे तो 110 में से 77 गया, कितना बचेगा, 33 बचेगा, ठीक है। दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, 3 का डिफरेंस आ रहा है, तो आपको ये डिफरेंस का percentage निकालना है कि इसकी बचत में कितने प्रतिशत का परिवर्तन हुआ है। तो आपकी बेस वैल्यू कितनी रहेगी, 30, तो 3/30 इंटू 100 हो जाएगा। तो 3 से 30 को डिवाइड करेंगे कितने बार कटेगा, 10 बार। 10 से हम 100 को डिवाइड करेंगे कितने बार कटेगा, 10%, मतलब इसका जो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों हमने ये देखे percentage के पांचों टाइप्स, जिसमें ज्यादातर क्वेश्चन ये रिपीट होते हैं, अक्सर आते रहते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना है। इसमें जितने भी टाइप के हमने होमवर्क क्वेश्चन दिए हैं उसको आप सॉल्व करें और उसके आंसर्स को आप हमें कमेंट करें। कमेंट करने के बाद उसमें हम अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे इसके आंसर्स के बारे में। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप ये दो क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए रहेंगे, इसके आंसर्स आप हमें कमेंट करके बताएंगे। I hope आपको ये सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। आपको जो भी दिक्कत होती है आप हमें कमेंट करके बताइए, हम अगली क्लास में उसको सॉर्ट आउट करेंगे। धन्यवाद।